सिरी शिफाय नमस्तुब्यम नमस्का मित्रो हर हर महादेव भवांसिव की क्रपा आप और आपके परवार पर बनी रहे दर्सको आज हम आपको हल्दी के कुछ छोटे छोटे उपाय सियर कर रहे हैं आप इन उपायों को अपने घर में अवस्य करें ऐसा करने से आपके घर में आरही परेशानिया दूर होंगी पैसे की दिक्कत हो या भ्यापा नहीं चर रहा हो या किसी को नजल लग गई हो हल्दी के ये छोटे छोटे उपाय आपकी उन समस्याओं को दूर कर देंगे दर्सको भारती रसोई में हल्दी का इस्तमाल खूब किया जाता है खाने को स्वादेश्ट बनाने वाली हल्दी सीहत को स्वेस्थ बनाती है हिंदू धर में हल्दी को बहुत ज़्यादा पवित्र माना गया है धार्मिक कार्यों में हल्दी का इस्तमाल किया जाता है साथी हल्दी के छोटे-छोटे उपाय व्यक्ति को बुरी सक्तियों से बचाने और किस्मच मकाने में बहुत कारगर होते हैं आज की वीडियो में हम आपके साथ हल्दी के छोटे-छोटे उपाय सियर कर रहे हैं आप इने एक बार अवस्ट करें दर्श को पाई जानने से पहले आपसे छोटी से रुक्वेस्ट है कि आपने अभीतर चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सस्क्राइब कर लें वीडियो को लाइक और सियर कर दें दर्श को हल्दी के छोटे-छोटे वाय जीवन में सुक समरदी लाते हैं यदि किसी व्यक्ति को नजल लग गई हैं तो वह कपड़े के छोटे से हिस्से को हल्दी से पीला कर उसे थोड़ी सी अजवायन रख कर काले धागे से भान ले और फिर जिस व्यक्ति को नजल लग बहुत मैनत के बाद धन एकटा नहीं कर पा रहे हैं, तो आप बुद्वार की निन भगवान गड़ेश को हल्दी की गांट की माला अर्पित करें, ऐसा करने से मालच्मी की क्रपा आपको मिलेगी और आपके घर में पैसा रुकना प्रारम हो जाएगा, यदि आपके घर में ल भी लच्मी प्रसन होती हैं और आपके भंडार भर देती हैं, यदि आपका धन कहीं अटका पड़ा है, या आपका पैसा डूब गया है, या कोई आपसे उधार लेकर बापस नहीं दे रहा है, तो आप हल्दी से रंगे चावलों को पीले कपड़े में मौली से भान कर पू पैसा बापस दे देगा, साथ ही आपका डूब आ हुआ पैसा भी जल्द बापस आ जाएगा, दसको आज ही हल्दी के उपाय आप लोगों को अच्छे लगे होंगी, अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना, सीर करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक् करना